जय श्री राम। आज का मेरा विषय है भगवान राम नाम का मूल्य और भगवान राम नाम का प्रभाव। देखो, भगवान राम नाम का क्या, वैसे तो चाहे कोई भी भगवान का नाम हो, सभी भगवान के नामों का कोई मूल्य नहीं है और कोई उनका मूल्य लगा ही नहीं सकता, क्योंकि उनकी कीमत आंकना किसी के बस की बात नहीं है। और मैं आपको एक कहानी के द्वारा आज बताऊंगी कि क्या उसका मूल्य है भगवान के नाम का और वो क्या उसका प्रभाव है राम के नाम का। तो चलिए शुरू करते हैं। गोस्वामी तुलसीदास जी ने भगवान नाम की महिमा का उल्लेख करते हुए कहा है कि कलियुग में केवल भगवान का नाम ही आधार है। भगवान के नाम से बड़े से बड़ा पापी, जैसे गणिका और अजामिल सदृश जो बड़े बड़े पापी थे, वो भी भगवान के नाम के प्रभाव से सहज ही मुक्त हो गए। और श्री हनुमान जी ने इसी नाम के प्रभाव से भगवान श्री राम को अपने वश में कर रखा है। नाम को जीभ पर रखने मात्र से बाहर और भीतर प्रकाश छा जाता है। नाम की महिमा इतनी अधिक है कि स्वयं भगवान भी इसका वर्णन नहीं कर सकते, तो फिर हम क्या चीज़ है, हम कैसे वर्णन कर सकते हैं उसके नाम का। राम न सकही नाम गुण गाई। यहाँ तक कि भगवान शिव इस नाम की शक्ति से ही काशी में समस्त जीवों को मुक्ति प्रदान किया करते हैं। इसी प्रकार मत भागवत, महाभारत आदि अन्य शास्त्र भी नाम महिमा से भरे पड़े हैं। नाम की इतनी महिमा है, परंतु फिर भी इसका जो मतलब परिणाम मिलना चाहिए वो देखने में हमें नहीं आता कि किसी आम आदमी को या किसी को हम आज के कलयुग में सुनते ही नहीं कि नाम के प्रभाव से इतना असर हुआ। उसका कारण क्या है? उसका कारण ये है कि लोगों को ज्ञान नहीं है। कुछ भी अगर काम होता है वो अज्ञानतावश होता है। हम सबको पता ही नहीं है कि भगवान के नाम का मूल्य क्या है और भगवान के नाम का प्रभाव क्या है, भगवान के नाम की महिमा क्या है। क्योंकि ज्ञान से ही अज्ञानता को दूर किया जा सकता है। जब तक हम ज्ञानी नहीं होंगे, जब तक हमारा अज्ञान दूर नहीं होगा, और अज्ञान दूर नहीं होगा तो हम भगवान के नाम का मूल्य समझ पाएंगे, ना उसकी महिमा समझ पाएंगे और ना ही उसके प्रभाव को समझ पाएंगे। तो सारी बात यहाँ आके रुक जाती है कि सबसे पहले हमें ज्ञान होना चाहिए।
नाम की तो कोई सीमा ही नहीं है। नाम की शास्त्रों में अनेक महिमा बताई गई है। शास्त्रों में जो मतलब नाम की महिमा गाई गई है ना, वो भी कम है। पर और सत्संग की जितनी महिमा कही जाए उतनी ही थोड़ी है। उसी प्रकार नाम की महिमा का वर्णन जितना किया जाए उतना ही थोड़ा है। असल में भगवान के नाम, तत्व, रहस्य, प्रभाव, गुण आदि न जानने के कारण ही उसकी श्रद्धा में कमी है। भगवान के नाम की महिमा तो अमित है। अब भगवान के नाम की तुलना किसी से भी नहीं की जा सकती, किसी से भी। संसार में कोई वस्तु है ही नहीं जिसकी तुलना भगवान के नाम से हो सके। यहाँ तक कि जड़ एवं नाशवान पदार्थों को लेकर भगवान के नाम को अगर हम तोलने बैठेंगे तो ये तो फिर अज्ञानता का परिचय ही देना होगा। मैं आपको एक सच्ची कहानी है बहुत समय पहले की, उसके द्वारा बताती हूँ कि क्या है श्री राम नाम का मूल्य और कितना है श्री राम के नाम का प्रभाव। एक बात बहुत पुराने समय की बात है। एक बहुत उच्च कोटि के भगवान के भक्त थे, नाम निष्ठ महात्मा थे वो। उनके पास में एक उनका शिष्य भी रहता था। एक बार की बात है कि महात्मा कहीं बाहर चले गए और उसी समय उनकी कुटिया पर एक व्यक्ति आया और उसने पूछा शिष्य से कि महात्मा जी कहाँ हैं? शिष्य ने कहा, स्वामी जी महाराज तो किसी कार्यवश बाहर गए हैं, आपको कोई काम हो तो आप मुझसे कहिए। तो वो जो आदमी आया था उसने कहा, मेरा लड़का बहुत अधिक बीमार है, उसे कैसे ठीक किया जाए? महात्मा जी की अनुपस्थिति में आप ही कोई उपाय बताने की कृपा करें। शिष्य ने उत्तर दिया, बहुत ही सरल उपाय है, राम नाम को तीन बार लिख लें और उसे धोकर पिला दें, बस इसी से आराम हो जाएगा। तो वो अपने घर चला गया। दूसरे दिन वह व्यक्ति बड़ी प्रसन्न मुद्रा से महात्मा जी की कुटिया पर आया और उस समय वहाँ महात्मा जी उपस्थित थे। उनके चरणों में सादर प्रणाम किया और बड़े ही विनम्र शब्दों में हाथ जोड़कर कहा, स्वामी जी महाराज, आपके शिष्य तो सिद्ध पुरुष हैं। कल की बात है, मैं यहाँ आया था, उस समय आप कहीं बाहर गए हुए थे, केवल आपके शिष्य ही थे। आपकी अनुपस्थिति में इन्हीं से मैंने अपने प्रिय पुत्र की रोग निवृत्ति के लिए उपाय पूछा। तब इन्होंने बतलाया कि तीन बार राम नाम लिख लो और उसे धोकर पिला दो। मैंने घर जाकर ठीक उसी प्रकार किया और बड़ा आश्चर्य हुआ।
और खुशी की बात भी है कि इस प्रयोग के करते ही लड़का तुरंत उठ बैठा, मानो उसे कोई बीमारी थी ही नहीं। यह सुनकर महात्मा अपने शिष्य पर बड़ा रुष्ट हुए और उसके हित के लिए क्रोध का नाटक करते हुए बोले, अरे मूर्ख, इस साधारण सी बीमारी के लिए तूने राम नाम का तीन बार प्रयोग किया, तू नाम की महिमा को बिल्कुल भी नहीं जानता। अरे एक बार ही नाम का उच्चारण करने से अनंत कोटि पापों का नाश हो जाता है और मनुष्य परम पद को प्राप्त हो जाता है। तू इस आश्रम में रहने योग्य नहीं है, इसलिए जहाँ तेरी इच्छा हो तू यहाँ से चला जा। ये सब सुनकर शिष्य की आंखों में आंसू आ गए और उसने अपने गुरुदेव से हाथ जोड़कर माफी मांगी। तो संतों का हृदय तो दयालु होता है, उसका हृदय पिघल ही गया और उसने उसको क्षमा कर दिया। परंतु महात्मा ने सोची, इसे राम नाम का मूल्य बताना और राम नाम का प्रभाव बताना बहुत ही ज़रूरी है। तो उसके बाद महात्मा जी ने उसको एक बिल्कुल चमचम करता हुआ सुंदर पत्थर चमकीला कहीं से निकाला और उसे शिष्य के हाथ में देकर कहा, तू शहर में जाकर इसकी कीमत लगा ला, मतलब कीमत करवा ला, सावधान, इसे किसी भी कीमत पर बेचना नहीं है, केवल कीमत भर अकवानी है कि कौन क्या कीमत आंकता है, इसे लिखकर लौट आना। शिष्य उसे लेकर बाजार चला गया। सबसे पहले एक साग सब्जी बेचने वाली औरत थी, उसने उस उसे पत्थर निकाल कर दिखाया और पूछा, तू इसकी अधिक से अधिक क्या कीमत दे सकती है? साग सब्जी बेचने वाली ने पत्थर की चमक और सुंदरता देखकर सोचा, यह बड़ा अच्छा पत्थर है, बच्चों के खेलने के लिए बड़ी सुंदर वस्तु है। वह बोली, इसकी कीमत के बदले में एक डेढ़ किलो मूली, आलू वगैरह और जो तुझे पसंद हो ले सकते हो। तो उसने कहा, बेचना नहीं है। कहकर शिष्य आगे बढ़ा तो एक बनिए से भेंट हो गई। उसने पूछा, सेठ जी, इस पत्थर का मूल्य आप क्या दे सकते हैं? बनिए ने विचार किया, पत्थर तो बड़ा सुंदर तथा चमकीला है और खूब वजनदार भी है, अतः सोना चांदी तोलने में इसका अच्छा उपयोग हो सकता है। उसने कहा, एक रुपया दे सकता हूँ। उसे इनकार करके शिष्य आगे चला गया, कहा बेचना नहीं है। तो एक सुनार की दुकान पर पहुंचा। सुनार ने देखकर विचार किया, यह तो बड़े काम की चीज़ है, इसे तोड़कर बहुत से पुखराज बनाए जा सकते हैं। उसने कहा, अधिक से अधिक एक हजार रुपये दे सकता हूँ।
शिष्य ने कहा, बेचना नहीं है, और वो कहकर आगे चला गया। आगे गया तो जौहरी की दुकान पर पहुंचा। पहले गुरुदेव के पास से चला था जब शिष्य, तब तो उसे किसी जौहरी के पास जाने के साहस भी नहीं किया था, उसने सोचा भी नहीं था कि वो जौहरी के पास पहुंच जाएगा। पर ज्यों ज्यों उस पत्थर के मूल्य में बढ़ोतरी मतलब वृद्धि होती गई, त्यों ही त्यों उसका साहस भी बढ़ता गया। अब उसकी दृष्टि ही बदल गई। उसकी मान्यता जो एक साधारण चमकीले पत्थर की थी, अब वो खत्म हो गई, नष्ट हो गई। जौहरी को दिखलाकर उसकी कीमत पूछी। जौहरी ने विचार किया तो उसने उसे हीरा समझा और वह उसके मूल्य में एक लाख रुपए देने को तैयार हो गया। शिष्य ने कहा, परंतु बेचना नहीं है। कहता है शिष्य शिष्य वहां से भी चला गया। अब वो वहां से जाकर और उच्च कोटि के जो जौहरी थे उनके पास पहुंचा, तो उन सब जौहरियों ने मिलकर उसकी जांच की तो पाँच करोड़ रुपए उसकी कीमत लगा दी। उसके बाद वह शिष्य वहां से भी चला गया, क्योंकि उसे बेचना तो था ही नहीं। राजा के पास पहुंचा वह शिष्य, तो राजा साहब ने शिष्य को शिष्य को बड़े आदर से बिठाया और मुख्य मुख्य बड़े बड़े जो जौहरी थे वहाँ के, रत्नों को जो जानते थे उनको बुलाया। तो उनसे उसकी कीमत लगाने के लिए बोला तो सबने विचार करके कहा, महाराज हमने तो आज तक ऐसा रत्न कभी देखा ही नहीं, इसलिए इसकी कीमत आंकना हम लोगों की बुद्धि से परे है। हमें तो ऐसा मालूम होता है कि यदि आप अपना संपूर्ण राज्य भी दे दें तो वह भी इसके मूल्य में पर्याप्त नहीं है। महाराज ने शिष्य से पूछा, ऐसा अनुपम रत्न तुम्हें कैसे मिला? शिष्य ने उत्तर देते हुए कहा, इसे मेरे गुरुदेव ने मुझे देकर केवल मूल्य अकवाने के लिए ही भेजा है, पर बेचने की आज्ञा नहीं दी है। राजा साहब ने बड़े विनम्र शब्दों में कहा, इसका मूल्य मेरे राज्य से भी अधिक है। यदि तुम्हारे गुरुजी ऐसा बेचना चाहें तो इसके बदले में मैं अपना सारा राज्य दे सकता हूँ। तुम पूज्य स्वामी जी से पूछ लेना। स्वामी जी उच्च कोटि के महात्मा इस बात को सभी जानते थे, इसलिए सबने बड़े आदर सत्कार के साथ उस शिष्य को वहां से विदा कर दिया। शिष्य ने महात्मा जी के पास लौटकर सारी कहानी सुनाई और अंत में कहा, गुरुदेव मेरी तुच्छ सम्मति तो यह है कि जब राजा साहब इसके मूल्य में सारा राज्य ही दे रहे हैं तो इसे बेच डालना ही चाहिए। महात्मा जी बोले, इसके मूल्य में राज्य भी कोई वस्तु नहीं है, अभी तक इसके अनुरूप इसकी कीमत नहीं लगाई गई है। शिष्य ने आश्चर्य प्रकट करते हुए कहा कि राज्य से बढ़कर और भी कीमत हो सकती है क्या कोई? महात्मा जी ने कहा, यहाँ कोई लोहे की वस्तु है तो उसको लेकर आओ। शिष्य ने उत्तर दिया, जी हाँ, आश्रम में कुछ यात्री आए हुए हैं और उनके पास तवा, चिमटा, संडासी वगैरह लोहे के बहुत सारे बर्तन भी हैं, आज्ञा हो तो मैं उनसे ले आऊं। महात्मा ने कहा, हाँ ले आओ। शिष्य कई सारी लोहे की चीजें लेके, वस्तुएं लेके आ गया। महात्मा ने जो ही उनसे पत्थर का स्पर्श करवाया, वैसे ही सारे लोहे के जो जितने भी बर्तन थे, जितने भी औजार थे, देखते ही देखते शुद्ध सोने के बन गए। यह देखकर शिष्य की तो आंखें ही फटी रह गई। उसने चकित होकर पूछा, यह तो बड़ी विलक्षण वस्तु है, यह क्या है गुरुदेव? महात्मा जी ने उत्तर दिया, यह वह स्पर्शमणि पारस पत्थर है जिसके स्पर्श मात्र से ही लोहा सोना बन जाया करता है। भला अब तू ही बता कि इसकी कीमत कितनी होनी चाहिए? शिष्य बोला, संसार में अधिक से अधिक कीमत सोने की ठहराई जाती है और वह कीमत इससे उत्पन्न होती है, फिर इसका मूल्य कैसे आंका जा सकता है? महात्मा जी बोले, भगवान नाम का मूल्य तो इससे भी बढ़कर है, क्योंकि यह पारस तो जड़ पदार्थ है, इससे केवल जड़ पदार्थों की प्राप्ति हो सकती है, सच्चिदानंद घन परमात्मा की नहीं। अतः किसी भी सांसारिक पत्थर के साथ भगवान राम नाम की तुलना करना सर्वथा अनुचित है। किसी भी भगवान की नाम राम लो, कृष्ण लो, शिव,
सब एक ही बात है बस।
नाम अनेक हैं भगवान के, तो इसकी तुलना करने वाले पारस को शेर ढेर मूली आलू के साग बेचने में मूर्खता करने वाले से कम मूर्ख नहीं है। जो इसकी तुलना नहीं पहचानता और उसे वो दे आता और साग सब्जी उसके बदले में ले आता, तो फिर क्या होता? सदा कंगाल ही बना रहता वो तो। उसी प्रकार राम नाम के महत्व को न जानने वाला भी प्रेम और भक्ति की दृष्टि से सदैव दरिद्र ही बना रहता है। तू भगवान के प्रभाव और तत्व रहस्य को नहीं जानता, इसलिए इस साधारण से रोग के लिए तूने राम नाम का तीन बार प्रयोग करवाया। जिस नाम के प्रभाव से भयंकर भव रोग मिट जाते हैं, उसे मामूली रोग नाश के लिए उपयोग में लाना सर्वथा अज्ञानता है।
तेरी इस अज्ञानता को मिटाने के लिए ही तो मैंने तुझे पारस पत्थर देकर भेजा था। यह सुनकर शिष्य भगवान नाम का प्रभाव समझ गया और अपनी मूल भूल के लिए बार बार क्षमा मांगने लगा महात्मा से। अब इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि पारस के प्रभाव से अनभिज्ञ व्यक्ति को यदि पारस मिल जाए तो वह उसे अज्ञानतावश दो चार रुपए में ही बेच सकता है। यदि वे महात्मा शिष्य को ठीक मूल्य पर पारस बेचने को कह देते तो वह अधिक से अधिक पाँच सात किलो आलू या एक दो रुपए में अवश्य ही बेच आता और इसे ही वह अधिक मूल्य समझता। इसी प्रकार जो मनुष्य भगवान नाम के प्रभाव को नहीं जानता, उसके मूल्य को नहीं जानता, वे उसे स्त्री पुत्र धन आदि के बदले में ही बेच डालते हैं। ये हमारी सरासर मूर्खता है। ये भगवान के नाम के आगे स्त्री पुत्र धन दौलत कोई मान्य ही नहीं रखता है। तो मुझे लगता है आप इस कहानी के द्वारा आज वो बात समझ गए होंगे जो मैं आपको समझाने का मेरा एक प्रयास था। आज के लिए इतना ही। जय श्री राम।